Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Malaysia T twenty super series की बात करेंगे। ये जो मैच होने वाला है वो थर्ड प्लेस के लिए होगा, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर फाइनल मुकाबला तय हो गया है। यहाँ पर जो जीतेगा वो यहाँ पर पॉइंट टेबल के ऊपर थर्ड प्लेस पे रहेगा। मैच होने वाला है यहाँ पर साउथर्न हिटर्स और नॉर्थर्न स्ट्राइकर्स के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर करेंगे कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ग्रैंड लीग में लेके जाएंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कप्तान वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा उसके बारे में बात करेंगे। पिच रिपोर्ट देखते हैं और लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम भी देखते हैं कि कौन से प्लेयर को लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इसके पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने Subscribe नहीं किया तो बहुत कुछ मिस करोगे, क्योंकि यहाँ पर ही आपको इस मैच के पूरे टूर्नामेंट के वीडियो मिलेंगे। इसके अलावा यहाँ से आपको और भी कई सारी टी टेन, टी टी ट्वेंटी वगैरह चल रही है, तो बहुत सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। तो यूट्यूब चैनल को आपको Subscribe कर लेना है। साथ ही आप लोग ने अभी तक हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो बहुत कुछ मिस करोगे, क्योंकि यहाँ पर आपको वीडियो की अपडेट, लाइनअप की अपडेट, बैटिंग ऑर्डर्स, इसके साथ यहाँ पर जो प्लेयर आखिर में ऐड होते हैं उनके रिकॉर्ड, उनके स्टेट्स, और सबसे लास्ट में आपको हमारी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो टीम रहेगी वो भी आपको फ्री में प्रोवाइड की जाती है। तो telegram channel से अभी तक आप लोग नहीं जुड़े तो जुड़िएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसी लिंक से ही telegram channel को आपको ज्वाइन करना है। बात करते हैं इस मैच की, जो कि सुबह में सात बजे खेला खेला जाएगा पर Selangor turf club Kuala Lumpur Malaysia में। अभी देखो यहाँ पर पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो ओवरऑल न्यूट्रल और बैलेंस है। रन्स इतने अच्छे नहीं बने, हालांकि पहले ही मैच के दौरान 180 प्लस में रन्स बने थे, उसको चेंज किया गया था। यहाँ पर 183 बने थे, उसको चेंज करते हुए पर 184 किए गए थे। इसके बाद परफॉर्मेंस कुछ ठीक ठाक रहा, लेकिन कल दोनों ही मैच के दौरान काफ़ी अच्छे रन्स बने। इवन एक मैच के दौरान 170 प्लस बने, एक बार एक मैच के दौरान यहाँ पर 160 रन प्लस रन बने। तो एक्सेप्टेशन यहाँ कहीं ना कहीं इनसे एक्सेप्टेशन हमारी थोड़ी सी यहाँ पर बढ़ेगी। आज यहाँ पर स्कोर अराउंड यहाँ पर 140 से 150 के आसपास बनता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि यहाँ पर इतने अच्छे रन्स नहीं बने तो एक्सेप्टेशन कुछ उसी उसी के लेवल की है। चेजिंग की बात की जाए तो अभी तक 10 मैचेस हुए इस टूर्नामेंट के दौरान, जहाँ पर 7 मैच चेजिंग करने वाली टीम ने जीती, एक मैच टाई रही, दो मैच यहाँ पर पहले बैटिंग करते हुए टीम ने जीती। अभी देखो शुरुआत की जो 8 मैच हुई, तो 8 मैच जो हुई शुरुआत की, वो आठों की आठों मैच के दौरान 7 बार यहाँ पर चेजिंग करने वाली टीम ने जीती, सिर्फ एक मैच यहाँ पर टाई रही थी। लेकिन कल दोनों ही मैच पहले बैटिंग करते हुए टीम ने जीती। तो यहाँ से हमको क्या होता है कि कल दोनों ही मैच के दौरान अच्छे रन बने थे पहले इनिंग के दौरान। तो अगर यहाँ पर आपको पहले बैटिंग करते हुए टीम को जीतना है तो अराउंड 170 के आसपास रन तो चाहिए ही चाहिए। हालांकि वो भी मैंने आपको बता दिया, पहली मैच के दौरान 180 रन, 180 प्लस रन को भी चेज किया गया था, तो ऐसा जरूरी है नहीं, लेकिन अराउंड 170 प्लस रन बनते हैं, 160 प्लस रन बनते हैं, तो वो एक डिफेंडेबल स्कोर माना जा सकता है। तो चलिए बात करते हैं हम लोग यहाँ पर सबसे पहले साउथर्न हिटर्स की। तो साउथर्न हिटर्स ने अभी तक चार मुकाबले खेले थे जिसमें से दो जीते, दो हारे। ओपनिंग में यहाँ पर मोहम्मद आमिर अजीम और इनके साथ यहाँ पर जमशेद अख्तर ओपनिंग करवा रहे हैं। अभी देखो दोनों का ही परफॉर्मेंस ओवरऑल काफ़ी ज़बरदस्त है, दोनों ही as a player very important pick. Aamir Azeem की बात की जाए तो ये सीधा हमारे लिए कप्तान और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस है और अभी तक मैक्सिमम टाइम हमारी टीम का या तो कप्तान रहा है या वाइस कैप्टन रहा है। जमशेद अख्तर की बात की जाए तो एज ए प्लेयर तो लेना है, लेकिन अगर आप लोग चाहो तो इनके ऊपर कप्तान वाइस कैप्टनशिप का रिस्क भी ले सकते हैं। इसके साथ यहाँ पर मोहम्मद वकास की बात करते हैं जो कि विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेगा। अभी देखो पहले दोनों मैच के अंदर दौरान कुछ खास नहीं किया, लेकिन इसके बाद इन्होंने सिक्सटी फाइव किए, ओवर्स करवाई, विकेट निकाला। लास्ट मैच के दौरान चौदह रन किए इन्होंने और राइट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ यहाँ पर विकेट कीपिंग भी करवा लेता है। इसके साथ यहाँ पर असलम मुअज़्ज़म जो कि लास्ट मैच के दौरान अट्ठाईस रन के साथ चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए विकेट लेस रहे। आगे ओवर्स करवाएंगे नहीं करवाएंगे कंफर्म नहीं, क्योंकि इसके पहले पांच मैच देखोगे तो वहाँ पर इन्होंने एक ही मैच के दौरान ओवर्स करवाई है। तो बॉलिंग से कोई एक्सेप्टेशन है नहीं ज़्यादा, लेकिन बैटिंग से टॉप में खेला था वो ये टॉप में भी खेलेगा। हालांकि बैटिंग ऑर्डर का भी कोई फिक्स नहीं, क्योंकि इससे पहले पाँच मैच देखोगे तो वहाँ पर इनकी दो बार बैटिंग नहीं आई हुई, तो बैटिंग से कौन से नंबर पर आएंगे ये भी कंफर्म नहीं है। इसके साथ फितरी शाम की बात की जाए तो फितरी शाम को आप लोग वाइस कैप्टन कप्तान कर सकते हैं। हमने एक बार रिस्क लिया इनके ऊपर, जहाँ पर इन्होंने तीन विकेट निकाले थे, काफ़ी अच्छा एडवांटेज मिला था हमें, तो आगे भी इनके ऊपर रिस्क ले सकते हैं। तहजीब अहमद ओके ओके, इरफान इरफान सैफी अच्छे प्लेयर है, हालांकि रेगुलर ओवर्स नहीं करवा रहे लेकिन फिर भी हम लोग इनके ऊपर रिस्क ले सकते हैं। टीम की कप्तान सिर्फ करवा रहे हैं। इसके साथ उमेर अहमद ओके ओके रहेंगे, हालांकि पहले मैच के दौरान विकेट निकाली थी। बाकी यहाँ से बात की जाए, फिर बात करें हम लोग यहाँ पर कैसर की, तो कैसर ने नौ रन किए थे लास्ट मैच के दौरान, ओवर्स नहीं करा। हालांकि एक्सेप्टेशन इनसे बैटिंग से नहीं, एक्सेप्टेशन यहाँ पर इनसे बॉलिंग से। चाहो तो रिस्क ले सकते हो क्योंकि ओवर्स करवाएगा तो विकेट निकालेगा। नासिर अब्बास ने पहले मैच के दौरान चार विकेट नहीं निकाले, फिर इनका काम हो गया। तो ये देखो ये ऐसी टूर्नामेंट है तो कि यहाँ पर अच्छा परफॉर्मेंस करना यानी गुनाह करना। कुछ प्लेयर ही है जैसे आ, कुछ प्लेयर ही है जिन्होंने अगर अच्छा परफॉर्मेंस दिया तो इनको रिपीट किया गया है। बाकी यहाँ पर आप देखोगे तो उमर अहमद ने पहली मैच के दौरान विकेट निकाली थी, फिर तीनों मैच के दौरान ओवर्स नहीं मिली। नासिर अब्बास के बारे में कुछ ऐसा ही है, और यहाँ पर वकास के बारे में एक मैच के दौरान ऐसा ही कुछ है। स्टार्टिंग की बात की जाए तो पर मोअज़्ज़म और फितरी शाम दे तो उसमें पर अख्तर और फैसल, इसके अलावा बेंच में से कोई भी खेलेगा तो इनके रिकॉर्ड और स्टैट्स मिलेंगे आपको telegram channel पर, तो नहीं जुड़े तो जुड़ जाएगा भाई, का कोई यहाँ पर टेंशन लेने का। <laughs> ओके, यहाँ पर आमिर खान मलिक अगर खेलते हैं तो वेरी इंपॉर्टेंट भी, मोहम्मद फ़हीम अगर खेलते तो आप लोग लेके जा सकते हैं बेंच में से, बाकी कोई भी खेलेगा। यहाँ पर रहीम खान मलिक वेरी इंपॉर्टेंट पिक। आगे बात करें नॉर्थर्न स्ट्राइकर की, चार मैच के लिए दो जीते दो हारी। ओपनिंग में यहाँ पर राजकुमार राजेंद्रन और सैयद रहमतुल्लाह ने ओपनिंग करवाया था। अभी रहमतुल्लाह पहली मैच के दौरान काफ़ी नीचे खेले थे, सातवें या आठवें नंबर पर खेले थे। लेकिन अगर आप लोग मेरा वीडियो रेगुलर देख रहे हो तो इनका बैटिंग ऑर्डर मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया था कि ये बंदा ओपनिंग करवाएगा अगली मैच के दौरान। हालांकि हम कोई हैकर नहीं है <laughs> क्योंकि ये जो टूर्नामेंट है ना, ये टूर्नामेंट जो मलेशिया वाले जितने भी टूर्नामेंट है उसको मैं पिछले तीन या साढ़े तीन साल से कवर कर रहा हूँ, तो मुझे मालूम है कि यहाँ पर क्या क्या बदलाव हो सकते हैं। हालांकि हो गए ये कंफर्म नहीं करता, लेकिन हो सकते हैं। और यही चीज़ हुई थी लास्ट मैच के दौरान। यहाँ पर राजेंद्रन, यहाँ पर रहमतुल्लाह ने ओपनिंग करवा। अभी देखो राजेंद्रन ने चार मैचेस खेली, जिसमें से दो मैच के अंदर उन्होंने ओपनिंग करवाई है, दो मैच के दौरान ये सातवें या आठवें नंबर पर खेले। तो इनका भी कोई फिक्स नहीं है कौन से नंबर पर बैटिंग करवाएंगे, ये कभी नहीं <laughs> बहुत नीचे खेलते हैं तो कभी बहुत ऊपर खेलते हैं। हालांकि यहाँ पर आरिफुल रहमान ऐसे प्लेयर है जो कि रेगुलर तीसरे नंबर पर खेल रहे हैं, दो बार यहाँ पर अच्छी पारी भी खेल चुके हैं, ले सकते हैं। पीटर इशाक को ड्रॉप नहीं कर सकते क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही से एडवांटेज दे सकता है और ओवरऑल परफॉर्मेंस इनका ठीक ठाक रहा है। पहले मैच के दौरान तीस विकेट और इसके बाद दो मैच के दौरान लगातार विकेट निकाली, लास्ट मैच के दौरान विकेट लेस रहे। गुंद्रा की बात की जाए तो गुंद्रा यहाँ पर पिछले दोनों मैच के दौरान चौंतीस रन के साथ यहाँ पर ओवर्स भी करवा रहा है, विकेट भी निकाल रहे हैं, तो डेफिनेटली लेके जाएंगे हम लोग इनको। Faiz Ahmed very important pick, last match के अंदर भले ही तीन रन किए हो, हालांकि लास्ट मैच के दौरान इनके लिए कुछ बचा नहीं था, लेकिन इन्होंने फिर भी तीन रन तो किए हैं यहाँ पर। हालांकि काफ़ी तगड़ा नाम है, आ, बड़ा लेवल है इनका, बड़ा लेवल मीन्स यहाँ पर ये मलेशियन टीम की जो इंटरनेशनल टीम है यहाँ पर उसकी कप्तानशिप करवाते थे और उस लेवल का प्लेयर है तो लेके जा सकते हैं। असबिदान हारिस यहाँ पर काफ़ी अच्छे गेंदबाज है और ये इन्होंने पहली मैच के दौरान साबित भी किया, लेकिन इसके बाद इनको मौका नहीं मिला बॉलिंग से ज़्यादातर। इसके अलावा Prashant Pawar very important pick, इन्होंने भी देखो पहली दोनों मैच के दौरान अच्छा परफॉर्मेंस दिया, लेकिन इसके बाद इनको भी लास्ट मैच के दौरान कोई मौका नहीं मिला। सुखविंदर सिंह ने पहली दोनों मैच के दौरान ओवर्स निक, निकाली, इसके इसके बावजूद यहाँ पर इनसे एक ही ओवर्स की गेंदबाजी करवाई थी। तो ऐसा ही कुछ है। सुखविंदर सिंह काफ़ी अच्छे फॉर्म में। बाकी Rizwan Haider very important pick, इनको मैंने कप्तान वाइस कैप्टन मेंशन किया हुआ है, कर सकते हैं। इसके अलावा से Pawandeep Singh very important pick, इनको भी ड्रॉप नहीं करना है। यहाँ पर आप इस टीम से आप लोग किसी को भी ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन तीन प्लेयर है जिनको आप लोग बिल्कुल ड्रॉप नहीं कर सकते, जैसे कि पीटर इशाक, यहाँ पर रिजवान हैदर, पवनदीप सिंह, फिर आते हैं यहाँ पर प्रशांत पवार जैसे बल्लेबाज या जैसे ऑलराउंडर को ड्रॉप नहीं कर सकते। स्टार्टिंग में रिजवान हैदर, पवनदीप सिंह, डेथ में भी रिजवान हैदर के साथ सुखविंदर सिंह, बाकी बेंच में से कोई खेलेगा तो इनके रिकॉर्ड स्टार्स आपको telegram channel पर दिए जाते हैं। telegram channel से जुड़िएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया, उसी लिंक से ज्वाइन करने के लिए देखते हैं हमारी डेमो फैंटेसी टीम क्या हो सकती है, कौन से प्लेयर को हम लेके जाना हो, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हैं। अभी देखो विकेट कीपिंग सेक्शन से वकास को लिए, क्योंकि इन्होंने एक बार ओवर्स करवा दिया। हालांकि मैं आ, मैं सजेस्ट करूंगा यहाँ पर रहमतुल्लाह को, क्योंकि लास्ट मैच के दौरान ओपनिंग करा, हालांकि आगे ओपनिंग करवाएंगे नहीं करवाएंगे कंफर्म नहीं है, लेकिन एक चीज़ कंफर्म है कि अगर ओपनिंग करवाएंगे तो आप काफ़ी अच्छा एडवांटेज दे सकते हैं। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर अहमद फैज़, इनके साथ यहाँ पर एस गुंद्रा और जैसे अख्तर को लिया हुआ है। यहाँ पर आप लोग नासिर अब्बास को ले सकते हैं, पहले मैच के दौरान ओवर्स करो, इसके बाद करवानी। यहाँ पर राजेंद्रन जो कि कभी ओपनिंग करवाते कभी नीचे आते हैं, हालांकि आज ओपनिंग करवा सकते हैं क्योंकि आज इनके लिए इंपॉर्टेंट मैच है तीसरे नंबर के लिए। ऑलराउंडर सेक्शन की बात की जाए तो यहाँ पर मोहम्मद आमिर अजीम, सुखविंदर सिंह, पीटर इशाक, प्रशांत पवार दिखेंगे। यहाँ पर आप लोग चाहो तो मुअज्जम को ले सकते हैं क्योंकि टॉप में खेला था, ओवर्स करवाई थी, तो ये आपके लिए एक पंट प्लेयर, एक एक्सपेक्टर हो सकता है। इसके अलावा से बॉलिंग सेक्शन से रिजवान हैदर, फितरी शाम और पवनदीप सिंह हमारी टीम का हिस्सा रहेंगे। यहाँ पर आप लोग अस्बितान हरीफ को ले सकते हैं। बाकी दो प्लेयर है यहाँ पर, मोहम्मद इरफान लतीफ़ और फैसल लतीफ़, दोनों भाई हैं, इनमें से किसी एक को आप लोग ले सकते हैं। टीम की बात करें तो टीम के कप्तान नो डाउट यहाँ पर सबके रहेंगे, वो हमारे रहेंगे। आमिर अजीम वाइस कैप्टन जे अख्तर को गए, हालांकि वाइस कैप्टन भी लगभग सबके यही हैं, तो ये तो सेफ है। बाकी रिस्क क्या क्या लेना है आपको, तो एक यहाँ पर प्रशांत पवार है जिनके ऊपर रिस्क ले सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन से फितरी शाम और रिजवान हैदर है, इन दोनों प्लेयर के ऊपर आप लोग खास रिस्क ले सकते हैं वाइस कैप्टनसी का, क्योंकि कप्तान हमें यहाँ पर आमिर अजीम को ही करना है, आ, क्योंकि most ofly head to head में और स्मॉल लीग में ज़्यादातर पब्लिक के कप्तान यही रहेंगी, तो ओवरऑल सेफ रहेंगे। और इनका परफॉर्मेंस भी है, ओपनिंग भी करवा रहे हैं यहाँ पर, ओवर्स भी करवा रहे हैं। बाकी यही टीम रहेगी, अगर लाइन में कुछ चेंजेस नहीं रहेगा तो चेंजेस रहेगा। तो उसके आखिरी अपडेट के साथ आखिरी हमारी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो टीम रहेगी वो भी आपको फ्री में telegram channel पर प्रोवाइड की जाती है, तो telegram channel से जुड़िएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसी लिंक से ही टेलीग्राम को ज्वाइन करना है। वीडियो अगर अच्छा लगे वीडियो को लाइक शेयर कमेंट और यूट्यूब चैनल को Subscribe कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियो आपको मिले और जल्दी से जल्दी मिल जाए। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।